सुप्रभात प्यारे बच्चों, आपका कक्षा पाँच की संस्कृत की इस कक्षा में एक बार पुनः स्वागत है। प्यारे बच्चों, कक्षा चार की इस पुस्तक में हमने इससे पहली वाली वीडियो में पढ़ा पाठ एक, स्वदेश वंदना। आज हम पढ़ेंगे द्वितीय पाठ। द्वितीय पाठ दूसरा पाठ। मम परिवेशा, मम मेरा परिवेशः परिवेश। तो मम नाम भास्करः, मम मेरा नाम भास्करः भास्कर है। मम नाम भास्करः, मेरा नाम भास्कर है। अहम चतुर्थ कक्षायां पठामि। अहम मैं चतुर्थ चौथी कक्षायां कक्षा में पठामि पढ़ता हूँ। मैं चौथी कक्षा में पढ़ता हूँ। ऐसा मम परिवारः, ऐसा यह मम मेरा परिवारः परिवार है। यह मेरा परिवार है। चित्रम पश्यतु, चित्रम चित्र को, इस चित्र को पश्यतु देखो। माता, माँ, पिता, पिताजी, पितृव्यः कहते हैं चाचा जी को। तो पितृव्यः चाचा जी, पितृव्या चाची जी, पितामही दादी जी, पितामहा दादाजी, अनुजः छोटा भाई, अग्रजा बड़ी बहन और अहम, अहम का अर्थ होता है मैं, कौन? भास्कर भास्कर। तो इस चित्र के माध्यम से भास्कर ने अपने परिवार के सदस्यों के विषय में बताया है कि माता, ये कौन है? मेरी माता है। पिता, ये मेरे पिता हैं। पितृव्य, ये भास्कर के चाचा जी हैं। पितृव्या, ये भास्कर की चाची है। पितामही, ये भास्कर की कौन है? दादी हैं। पितामह, ये भास्कर के दादाजी हैं। अनुजा, ये भास्कर का छोटा भाई है। अग्रजा, ये भास्कर की बड़ी बहन है। और अहम भास्करा, ये कौन है? अहम मैं भास्करा भास्कर, मैं भास्कर। ये भास्कर का परिवार है और ये भास्कर के परिवार में सदस्य हैं। ऐसा मम पाकशाला, ऐसा यह मम मेरी पाकशाला, पाकशाला का कहते हैं रसोई घर को। तो ऐसा मम पाकशाला, यह मेरा रसोई घर है। अत्र माता भोजनम पचति, अत्र यहाँ माता मेरी माँ भोजनम भोजन या खाना पचती पकाती है।
मम आहारे किम किम अस्ति? मम मेरे आहारे जो भोजन है किम किम क्या क्या अस्ति है। मम आहारे किम किम अस्ति, मेरा जो भोजन है वो क्या क्या है। चित्रम पश्यतु, चित्रों को देखो। सूपम दाल, रोटिका रोटी, शाकम सब्जी, फलानी फल, ओदनम भक्तम, चावल को कहते हैं ओदनम और भक्तम, जलम पानी। तो ये भोजन, ये भास्कर के आहार हैं जिन्हें भास्कर खाता है। भोजनस्य पात्राणि कानि कानि सन्ति। भोजनस्य भोजन के, पात्राणि पात्र जो बर्तन है, कानि कानि कौन कौन से संधि का अर्थ होता है हैं। तो भोजनस्य पात्राणि कानि कानि सन्ति, जो भोजन के पात्र हैं वो कौन कौन हैं। एतानि पश्यतु, इधर देखिए या इन्हें देखिए। स्थालिका थाली, कसोरिका कटोरी, चषकः गिलास, चमसः चम्मच। भोजन के जो पात्र हैं भास्कर के वो हैं स्थालिका थाली, कसोरिका कटोरी, चषकः गिलास और चमसः चम्मच। एतानि फलानि सन्ति। एतानि ये फलानि फल सन्ति हैं, ये फल हैं। एतानि मम गृहवाटिकायाः फलानि सन्ति। एतानि ये मम मेरे, मेरी गृहवाटिकाया, गृह का अर्थ होता है घर, वाटिकाया का अर्थ होता है बगीचा, फलानि फल सन्ति है। तो एतानि मम गृहवाटिकाया फलानि सन्ति, ये सब मेरे घर के बगीचे के फल हैं। कौन कौन से हैं? द्राक्षा, द्राक्षा का अर्थ होता है अंगूर, कदली फलम केला, आम्रम आम, दाड़िमः अनार, पेरुकम अमरूद, जाम्बीरम नींबू, सीताफलम शरीफा और नारंग फलम संतरा। तो द्राक्षा अंगूर, कदली फलम कहते हैं केले को, आम्रम कहते हैं आम को, दाड़िमः कहते हैं अनार को, पेरुकम कहते हैं अमरूद को, जाम्बीरम कहते हैं नींबू को, सीताफलम कहते हैं शरीफा को और नारंग फलम कहते हैं संतरा। तो ये सभी भास्कर की गृह वाटिका के फल हैं।
ऐसा मम कक्षा, ऐसा यह मम मेरी कक्षा, यह मेरी कक्षा है। अत्र किम किम अस्ति, अत्र यहाँ किम किम क्या क्या, किम किम का अर्थ होता है क्या क्या, अस्ति है तो यहाँ क्या क्या है। श्यामपटः ब्लैक बोर्ड, अंकनी पेंसिल, स्यूतः बैग, सूचना पटः सूचना पट, आसंदः कुर्सी, उत्पीठिका मेज, पंजिका रजिस्टर, मार्जकः डस्टर, पुस्तकम किताब, संगणकः कंप्यूटर, लेखनी पेन। तो ये क्या है? भास्कर की कक्षा है और कक्षा में क्या क्या है उसके विषय में बता गया, बताया गया है। तो इस पाठ में भास्कर ने अपने परिवेश के विषय में बताया है, अपने जो भोजन के पात्र हैं, अपने परिवार के सदस्यों के विषय में, अपनी कक्षा के विषय में, इन सब चीजों के विषय में भास्कर ने इस पाठ में बताया है। तो प्यारे बच्चों, आपका जो यह द्वितीय पाठ है मम परिवेशः, यह पूरा हो गया है। इसी पाठ पर आधारित शब्दार्था शब्द अर्थ दिए गए हैं, आओ इन्हें पढ़े। पितृव्यः कहते हैं चाचा, पितृव्या चाची, पितृव्यः चाचा और पितृव्या चाची। पितामह दादा, पितामही दादी। द्रक्षः द्रक्षा अंगूर, दाड़िमः अनार, पेरुकम अमरूद, जाम्बीरम नींबू। अग्रजा बड़ी बहन, अनुजः छोटा भाई, सूपः दाल, साकम सब्जी, मार्जकः डस्टर, सुधाखंडः चाक, सुधाखंडा कहते हैं चाक को, आसंदः कुर्सी, उत्पीठिका मेज, स्यूतः बैग या बस्ता, पंजिका रजिस्टर। प्यारे बच्चों, इसी पाठ पर आधारित यहाँ पर कुछ प्रश्न दिए गए हैं, आओ इन्हें समझें। प्रश्न संख्या एक है, उच्चारणम कुरुत स्मरच्चा, उच्चारण करें, इनको बोलें और इन्हें याद रखें। भ्राता, पिता, पितामह, पितामही और पितृव्यः, पितृव्या, अग्रजा, अनुजा। भ्राता भाई, पिता पिता पिताजी, पितामह दादाजी, पितामही दादी जी, पितृव्यः चाचा जी, पितृव्या चाची जी, अग्रजा बड़ी बहन, अनुजः छोटा भाई।
प्रश्न संख्या दो है, चित्राणि दृष्ट्वा नामानि लिखत। इन चित्रों को देखकर आपको इनका नाम लिखना है संस्कृत में, इन्हें क्या कहते हैं। ये कार्य आप अपनी संस्कृत की पुस्तक पर ही करेंगे। प्रश्न संख्या तीन है, मेलनम कुरुत, इन्हें आप मिलाना है। पिता पितुः पितुः पिता अस्ति, दादा। तो क्या है यहाँ ये संस्कृत शब्द हैं, इन्हें आप मिलाएँगे कि कौन सा सही है। तो पितु पिता अस्ति दादा, क्या कहते हैं संस्कृत में, वहां या मिला रखा है पितामह। ऐसे ही पितुः माता अस्ति, पिता की माता कौन है, दादी। तो दादी को संस्कृत में क्या कहते हैं वो आपको यहाँ मिलाना है। मातुः माता अस्ति, माता की माता। नानी, तो नानी को संस्कृत में क्या कहते हैं वो आपको इनमें से जो सही शब्द है उसके आगे लिखना है। पितुः भ्राता अस्ति, पिता का जो भाई है उसे क्या कहते हैं संस्कृत में, चाचा। चाचा को संस्कृत में क्या कहते हैं वो जो सही शब्द है आपको यहाँ से उसे मिलाना है। मातु पिता अस्ति, माता के पिता हैं, माता के पिता है नाना। तो नाना को संस्कृत में, नाना जी को संस्कृत में क्या कहते हैं आपको यहाँ से जो सही शब्द है उसके साथ मिलाना है। तो प्यारे बच्चों ये लाइनें नहीं खींचनी आपको, सीधे आगे लिखना है। पितु पिता अस्ति दादा, तो इसी के आगे लिखना है पितामह। ऐसे ही है पितु माता अस्ति दादी लिखकर आगे डैश करके जो सही शब्द है इनमें से उसके आगे लिखेंगे। ये कार्य आप अपनी संस्कृत की उत्तर पुस्तिका में करेंगे। प्रश्न संख्या तीन। प्रश्न संख्या चार है, मंजूषाता अक्षरम चित्वा शब्दान पूरयत। मंजूषाता उचित अक्षर को, इनमें से जो सही अक्षर है उसे चुनकर आपको शब्दान पूरयत, इन शब्दों को ये नीचे दिए गए इनको पूरा करना है। इन अक्षरों से आपको इन शब्दों को पूरा करना है। ये अक्षर जो सही स्थान पे आपको लिखना है। डॉट डॉट लिखा, तो यहाँ पे क्या आएगा, स्थालिका। सा डॉट डॉट मा, तो साकम का आएगा। कसो डॉट डॉट का, तो कसो यहाँ बीच में क्या गया, री, कसोरी का। पेरु डॉट डॉट मा, तो पेरु का आएगा यहाँ खाली स्थान में पेरुकम। सीता डॉट डॉट लम, तो सीता फा आएगा यहाँ रिक्त स्थान में सीताफलम। आस डॉट डॉट, तो आ संदह, आधा ना और दा के आगे विसर्ग आसंदह। इस प्रश्न को भी, प्रश्न संख्या चार को भी आप अपनी संस्कृत की उत्तर पुस्तिका में करेंगे।
प्रश्न संख्या पाँच है, रिक्त स्थाने स्वपारिवारिक सदस्यानाम नामानि लिखत। यहाँ जो रिक्त स्थान है, इनमें आपको अपने परिवार के सदस्यों का नाम लिखना है। जैसे मम माता श्रीमती, आपकी माता का नाम यहाँ आएगा, बीच में लिखेंगे अस्ति। मम पिता श्रीमान, अपने पिता का नाम। मम पितृभ्यः, मम पितृव्या अपनी चाची का नाम। मम पितृव्यः अपने चाचा जी का नाम। मम अनुजः अपने छोटे भाई का नाम यहाँ बीच में लिखेंगे। मम अनुजा अपने छोटी बहन का नाम। मम अग्रजः अपने बड़े भाई का नाम और मम अग्रजा बड़ी बहन का नाम। तो आप इसे स्वयं करेंगे, अपने परिवार के सदस्यों का नाम आपको यहाँ लिखना है और रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। प्रश्न संख्या पांच भी आपको अपनी संस्कृत की उत्तर पुस्तिका में करना है। तो प्यारे बच्चों, आज का आपका गृह कार्य है, सबसे पहले आपको नए पेज पर पाठ का नाम लिखना है, द्वितीय पाठ शब्द परिचय, और इस पाठ पर आधारित जो शब्दार्थ हैं, शब्द और अर्थ, वो लिखने हैं। और उसके बाद प्रश्न संख्या तीन, प्रश्न संख्या चार और प्रश्न संख्या पांच को आपको संस्कृत की अपनी कॉपी पर करना है। धन्यवाद।